सहकारी संस्था नाफेड ने पिछले तीन सप्ताह से देश भर में सरकार के भंडार से 20,000 टन प्याज मार्केट में उतारा है। यह कदम प्याज की कीमतों में अचानक आई तेजी पर लगाम लगाने के लिए उठाया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक दिल्ली, पटना, लखनऊ, चंडीगढ़, चेन्नई और हैदराबाद जैसे प्रमुख शहरों में प्याज को मौजूदा बाजार कीमत पर उतारा जा रहा है। नाफेड पिछले कुछ वर्षों से मूल्य स्थिरीकरण कोष के तहत सरकार की ओर से प्याज का बफर स्टॉक बना रही है। नाफेड ने 2022-23 के अगस्त से दिसंबर तक चलने वाले कमजोर सीजन के दौरान प्याज की कीमतों में संभावित बढ़त से निपटने के लिए ढाई लाख टन का रिकॉर्ड प्याज भंडार बनाया है। सूत्रों के मुताबिक मिली जानकारी के अनुसार नाफेड ने 14 सितंबर को प्याज का बफर स्टॉक निकालना शुरू किया था और अब तक 20,000 टन प्याज उतारा जा चुका है। अप्रैल और मई में खरीदे गए प्याज को बाजार के भाव पर बेचा जा रहा है। इस बफर से प्याज को दिसंबर तक लक्षित तरीके से निकाला जाएगा। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार प्याज की औसत खुदरा कीमत बीते 2 अक्टूबर को पूर्वोत्तर क्षेत्र में चालीस रुपए प्रति किलोग्राम के उच्च स्तर पर थी, जबकि अन्य क्षेत्रों में ये तेईस से पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम के दायरे में थी। अब सरकार का ये कदम हो सकता है प्याज की कीमतों को नियंत्रित करने के लिए सही साबित हो। Bureau report, market times TV.